केशोद में नवाबी वक्त का एरपोर्ट मौजूद है जिसे बीते कई वक्त से शुरू करने के बारे में बाते उठ रही थी और इस एरपोर्ट पर विकास के कारिया भी शुरू हो चुके थे और इसका लोकारपन भी लक्रीबन तै था लेकिन इसके बाद अचुनक ही लोकारपन समारो स्थागित कर दिया दया जिसकी कोई जानकारी भी एरपोर्ट ऑथोरिटी की तरफ से नहीं दी गई थी हाला कि केशोद में जब वेरावल बांदराद क्रेन के स्टॉप का कारिकराम आयोजित हुआ था उस दोरान पोरवंदर के सांसद रमेश भाय धड़ुक पहुँचे थे और उनकी और से उस वक्त ये बताया गया था कि 20 मार्च को केशोद का ये नवाबी एरपोर्ट फिर स शुरू हो जाएगा लेकिन उसके बावजूद भी 20 मार्च जाने तक इस मामले में कोई जानकारी नहीं मिली और अभी तक एरपोर्ट फिर से शुरू नहीं हुआ है हाला कि एरपोर्ट ऑथोरिटी के और से ये पताया गया है कि उन्हें एरपोर्ट शुरू करने के मामले म कोई भी जानकारी नहीं ही है ऐसे में अब स्थानियों के मन में ये सबाल उट रहा है कि आखिर वितानसबा चनाव के नस्दीक आने के बाद ही इस एरपोर्ट को शुरू करने के मामले में कोई फैसला लिया जाएगा या फिर इस से पहले ये एरपोर्ट शुरू हो अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें